Your Excellency, Prime Minister Boris Johnson, Distinguished Delegates, Media के हमारे साथ ही, नमस्कार. सबसे पहले मैं प्रदानमंत्री Boris Johnson और उनके Delegation का भारत में हार्दिक स्वागत करता हूँ. प्रदानमंत्री की रूप में बहले ही है, उनकी पहली भारती आत्रा है, लेकिन एक पुराने मित्र के रूप में वे भारत को बहुत अच्छे से जानते हैं, समझते हैं. पिछले कई वर्षों से भारत और यूके के सबंधों को मजबुत करने में प्रदानमंत्री जॉन्सन की बहुत महत्वपुन भूमी का रही है. इस समय जब भारत अपनी आजादी का अम्रित महोत्सों मना रहा है, प्रदानमंत्री बहुरी जॉन्सन का यहां आना अपने आप में एक एतिहासिक पल है. और कल तो पूरे भारत ने देखा है कि आपने अपनी भारत यात्रा का सुभारम, सावर्मती आश्रम में महत्मा गांदी को स्रद्धा सुमन अर्पित करके किया. फ्रेंड, पिछले साल हमने दोनों देशों के बीच comprehensive strategic partnership की स्थापना की थी. और इस दसक में अपने समंधों को दिशार देने के लिए हमने एक महत्वा कांख्षी road map 2030 भी लॉंच किया था. आज की हमारी बात्चीत में हमने इस road map में हुई प्रगती को review भी किया और आगा में समय के लिए कुछ लक्ष भी तैय किये. फ्री ट्रेड एग्रिमेंट की विशे पर दोनों देशों की टिम्स काम कर रही है. बात्चीत में अच्छी प्रगती हो रही है. और हमने इस साल के अंत तक FTA के समापन की दिशा में पूरा प्रयास करने का निर्णे लिया है. पिछले कुछ महनों में भारत ने UAE और ऑस्टेलिया के साथ फ्री ट्रेड एग्रिमेंट का समापन किया है. उसी गति, उसी कमिट्मेंट के साथ हम UK के साथ भी FTA पर आगे बढ़ना चाहेंगे. हमने रक्षा खेत्र में सहयोग बढ़ाने पर भी सहमती व्यक्ति की है. रक्षा खेत्र में manufacturing, technology, design और development सभी खेत्रों में UK द्वारा आत्म निर्भर भारत के समर्थन का हम स्वागत करते हैं. Friends, भारत में चल रहे व्यापक reforms, हमारे infrastructure modern national plan और national infrastructure pipeline के बारे में भी हमने चर्चा की. हम UK की कंपनियों द्वारा भारत में बढ़ते निवेस का स्वागत करते हैं और इसका एक उत्तम उदहारण हमें कल गुजरात में हालोईल में देखने को मिला. यूके में रहने वाले 1.6 मिलियन भारत की मुल्के लोग समाज और अर्थ विवस्ता के हर शेत्र में सकारात्मक योगदान कर रहे हैं. हमें उनकी उपलब्दियों पर गर्व है और इस जीवन्त सेत्र को हम और मजबूत करना चाहते हैं. इस दिशा में प्रदानमत्री जॉन्सन ने नीजी रूप से बहुत योगदान किया है. इसके लिए मैं उनका अभिनन्दन करता हूँ. फ्रेंड्स हमने ग्लास्गो में आयोजीत कॉप 26 में लिए गये संकलपाउ को पूर्ण करने के लिए अपनी प्रतिबद्धता जताई. आज हमने अपने क्लाइबेट और एनर्जी पार्टनर्शिप को और अधिक गहन करने का निर्णे लिया. हम UK को भारत के National Hydrogen Mission में सामिल होने के लिए आमंत्रित करते हैं. और हमारे बीच Strategic Tech Dialog की स्थापना का मैं रदे से स्वागत करता हूँ. Friends, आज हमारे बीच Global Innovation Partnership के इंप्लिमेंटेशन, एर्रेंजमेंट्स का समापन एक बहुत महत्तपुन पहल साबित होगी. यह अन्य देशों के साथ हमारी विकास साजयदारी को और मजबूती प्रदान करेगा. इसके तहर तीसरे देशों में Made in India Innovations के ट्रांसफर और स्केलिंग अप के लिए भारत और UK हंड्रेंड मिलियन डॉलर तक को फाइनास करेंगे. इनसे Sustainable Development Goals की प्राप्ति में और Climate Change से निपटने के प्रयासों में भी बदद मिलेगी. यह हमारे स्टार्ट अप्स और MSME सेक्टर के नए मार्केट तलाफने और अपने इनोवेशन को ग्लोबल करने में बहुत उप्योगी सिद्ध होगा. Friends, हमने क्षेत्रिय और वेश्विक स्थर पर हो रहे अनेक डेवलोप्मेंट्स पर भी चर्चा की. एक Free, Open, Inclusive and Rule-Based Order पर आधारित इंडोपसिफिक छेत्र बनाये रखने पर हमने जोर दिया. इंडोपसिफिक ओशन इनिशेटिव से जुड़ने के यूके के निरने का भारत स्वागत करता है. हमने यूकेरेन में तुरंत युद्ध विराम और समस्या के समाधान के लिए डायलोग और डिप्लोमसी पर बल दिया. हमने सभी देशों की खेत्री अखनता और सम्प्रभूता के सम्मान का महत्वभी दोहराया. हमने एक पीस्फुल, स्टेबल और शिक्योर अफगानिस्तान और एक इंकुलुजीव और रिप्रेजेंटेटिव गवर्मेंट के लिए अपना समर्थन दोहराया. यह आवशक है कि अफगान भूमी का प्रयोग अन्य देशों में आतंगवाद फैनाने के लिए नहीं होना चाहिए. एक्सलेंसी, आपने हमेशा भारत और यूके के समंदों को मजमुत करने के लिए विशेस प्रयास किया है. इसके लिए हम आपका अभिनंदन करते हैं. एक बार फिर आपका और आपके प्रतिनिजी बंडल का भारत में हारदिक स्वागत है. बहुत बहुत धन्यवाद.